हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं विवेक एक बार फिर से आप सभी साथियों का आपके अपने परिवार Exampur में हार्दिक स्वागत करता हूं। हमें Exampur कलम से क्रांति, ये जो क्लास होती है बच्चा सुबह नौ बजे आप लोगों की Previous Year Questions की क्लास होती है, Previous Year Questions की क्लास। समझिएगा, इस क्लास में हम लोग बच्चा सीजीएल 2019 में जो एग्जाम हुआ है उसके जीके के क्वेश्चन कर चुके हैं, सीपीओ 2019 के क्वेश्चन कर चुके हैं, आरआरबी जेई का सीबीटी वन का जो एग्जाम हुआ है, आरआरबी जेई सीबीटी वन 2019, इन तीनों के क्वेश्चंस हम लोग फिनिश कर चुके हैं। और हम लोगों ने देखा कि कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो हमसे नहीं आते, बाकी 90% ऐसे टॉपिक हैं जो हमारे तैयार हैं। इन 10% टॉपिक्स को भी हम लोग ऐप में लेकर चल रहे हैं, उसका फायदा आप लोग क्लास लोगे और अब आप करोगे तो आपको पता चल रहा है कि कहाँ ओलंपिक हो रहे हैं, कहाँ कौन सी चीज़ हो रही है। ये बहुत ज़्यादा फायदे का सौदा, या कह सकते हो कि ये जो Previous Year Questions की क्लास है ये आपको बहुत ज़्यादा फायदा देगी। अब जो हम लोग कर रहे हैं, अब हम लोग आरपीएफ का जो पेपर हुआ था ना एसआई का, उसको ट्राई कर रहे हैं, क्योंकि उसमें भी आप जानते हो 50 क्वेश्चंस आए थे जीके के, और आपके ntpc में कितने आने, 40 आने। इसके बाद में हम लोग परसों से प्रीवियस ईयर को क्लोज कर देंगे, क्योंकि main main previous year complete हो गए। हम लोग वापस से या तो अपने टॉपिक पे आ जाएंगे या फिर देखेंगे कि प्रीवियस ईयर को कंटिन्यू करें नहीं करें, वो आप लोग कमेंट करके बताएंगे। चलिए बच्चा, अब आ जाता है आपका आज का पहला दूसरा क्वेश्चन। बहुत ही सावधानी से समझ के देना। क्या रखा है कि जो ऑक्सैलिक एसिड है, इनमें से ऑक्सैलिक एसिड का एक प्राकृतिक स्रोत क्या होता है? ऑक्सैलिक एसिड या ऑक्सैलिक अम्ल। और कमल कलमकारी, इसको कमलकारी कह दिया है, ये एक्चुअल में कलमकारी डिजाइनिंग होती है। क्या होती है? कलमकारी डिजाइनिंग। ये अच्छे से आपको जीआई टैग वाली, अब आपको क्लास का पता चल रहा है, जीआई टैग की क्लास कराई है ऐप पर डेढ़ घंटे की, बहुत ही शानदार, आपको उसका पीडीएफ भी दिया है। तो साफ तौर पर पता चलता है कि कलमकारी चित्रकारी जो है वो इनमें से किस राज्य से है। और ऑक्सैलिक अम्ल, ऑक्सैलिक एसिड का, ऑक्सैलिक एसिड का कौन सा नेचुरल स्रोत है? Which of these is the natural source of oxalic acid? तो देखिए बच्चा, मिल्क में क्या होता है? Lactic acid. लेमन में क्या होता है? सिट्रिक या एस्कॉर्बिक एसिड, या सिट्रिक बोल देते हैं या एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं। जो विटामिन सी होता है, सिट्रिक एसिड या एस्कॉर्बिक एसिड, वो आपके अंदर इम्यूनिटी, इम्यूनिटी होती है ना आपकी, बीमारियों से लड़ने की क्षमता, उसे मजबूत बनाता है। एंट स्टिंग में मीथेनोइक एसिड होता है, जिससे हमें खुजली होती है जब कोई चींटी या कोई मधुमक्खी खा लेती है, जिसे हम लोग फॉर्मिक एसिड भी कहते हैं, याद है ना। तो आपका एक आंसर बन गया टमाटर। टमाटर में कौन सा होता है? ऑक्सैलिक एसिड या ऑक्सैलिक अम्ल होता है। अब आ जाते हैं कलमकारी। तो बच्चा जो आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश का एक जगह है मछलीपट्टनम चित्रकारी करके, वहां कलमकारी डिजाइनिंग को, ये साड़ियों पर कलम से डिजाइनिंग होती है, बहुत ही नेचुरल, इसे आप वेज पेंटिंग भी कह सकते हैं, वेजिटेरियन पेंटिंग। तो ये बहुत ही फेमस है कलमकारी डिजाइनिंग। ये कहाँ की है? ये आंध्र प्रदेश की है। कलमकारी किस राज्य की है? आंध्र प्रदेश की है। कलमकारी कहाँ की है बच्चा? आंध्र प्रदेश की है। चलिए आगे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन चार, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? और जो पृथ्वी के इंटीरियर से एनर्जी निकलती है, पृथ्वी के अंदर से एनर्जी निकलती है, उसे क्या कहते हैं? दिल्ली चलो का नारा किसने दिया और पृथ्वी के अंदर से जो एनर्जी निकलती है उसे क्या कहते हैं? आपको पता है कि पृथ्वी के नीचे से लावा आता है, अर्थात पृथ्वी के नीचे क्या होती है? हीट होती है। क्या होती है? हीट होती है। तो सोलर एनर्जी नहीं कह सकते, पोटेंशियल एनर्जी नहीं कर सकते, काइनेटिक एनर्जी नहीं कर सकते। इसे क्या कहेंगे? जियो। जियो माने अर्थ और थर्मल माने हीट। अर्थ के अंदर से जो एनर्जी निकले, जियो थर्मल एनर्जी। तो आपका आंसर क्या जाता है? Option number D. अब ये निकलती कैसे है? तो कभी-कभी गर्म पानी के रूप में जो पानी के फव्वारे होते हैं, जो पानी के गीजर होते हैं, उनके रूप में निकल आती है। तो ये क्या होती है? भूतापीय या जियोथर्मल एनर्जी। दिल्ली चलो का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था, जब इन्होंने अपनी आजाद हिंद फौज के सेनापति बने थे, कमांडर बने थे, उस समय इन्होंने नारा दिया था दिल्ली चलो। महात्मा गांधी जी ने जो नारा दिया वो दिया करो या मरो, डू और डाई, करो या मरो, डू और डाई। लॉर्ड कर्जन बंगाल विभाजन से संबंधित है 1905 में। लॉर्ड कर्जन के समय पर ही थॉमसन कमेटी की सिफारिश पर पहले रेलवे बोर्ड का गठन हुआ था, या पहले रेलवे बोर्ड का गठन हुआ था जिसमें तीन मेंबर थे। तो पृथ्वी की आंतरिक ऊर्जा, जियोथर्मल एनर्जी और दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। दिल्ली चलो का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। आगे आ जाता है क्वेश्चन नंबर पांच। 1875 में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, 1875 में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की? और 1833 में भारत का पहला ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ पूरे इंडिया का गवर्नर जनरल।
तो अलीगढ़ में Mohammedan Anglo Oriental College, Mohammedan Anglo Oriental College, इसकी स्थापना 1875 में मौलाना सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान जी ने की थी। सैयद अहमद खान अलीगढ़ आंदोलन के जनक माने जाते हैं। अलीगढ़ आंदोलन एक मुस्लिम सुधार आंदोलन था जिसके जनक सर सैयद अहमद खान। ये लोग इस्लामिक शिक्षा के साथ साथ साइंस और मैथ की जो शिक्षा होती है उसे भी कराने के पक्ष में थे। बाकी जाकिर हुसैन भारत के राष्ट्रपति बने, भारत के राष्ट्रपति बने। इधर आप बात करेंगे मौलाना अबुल कलाम आजाद, तो सबसे कम उम्र के कांग्रेस के अध्यक्ष बने और सबसे ज्यादा समय तक रहने वाले भी अध्यक्ष बने। तो 1875 में सर सैयद अहमद खान ने मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी। बाकी देखिए किस तरीके से जब पहला रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 आया तो बंगाल का जो जनरल था या कमांडर था कलकत्ता में, उसे गवर्नर ऑफ बंगाल कह दिया गया। कलकत्ता के गवर्नर को क्या कह दिया गया? गवर्नर ऑफ बंगाल या बंगाल का गवर्नर। और ये व्यक्ति पहला कौन बना? लॉर्ड, इसका क्या नाम था ये जो हेस्टिंग्स, लॉर्ड हेस्टिंग्स क्या बना? बंगाल का पहला गवर्नर। उसके बाद में एक और एक्ट आता है कब? 1833 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट या चार्टर एक्ट 1833, इसके तहत जो गवर्नर ऑफ बंगाल था उसे पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। क्या बना दिया गया? Governor general of Bengal. उसके बाद में अठारह सौ अट्ठावन में एक और एक्ट आता है, गुडविल एक्ट बोलते हैं जिसे, क्रांति के बाद में। उसके तहत जो गवर्नर जनरल तो होता था ब्रिटिश, गवर्नर जनरल कौन होता है? जो ब्रिटिश पोजेशन है या जितनी भी ब्रिटिश चीजें उन सब का हाईएस्ट ऑफिसर। और वायसराय का नाम और जोड़ दिया गया। वायसराय होता था एक तरीके का एम्बेसडर कि जो अंग्रेजों की रानी है उस रानी का जो भारतीय राजाएं हैं, भारतीय राजाएं, उनके लिए एक एम्बेसडर, क्योंकि डायरेक्ट रानी ने अपने हाथ में शासन ले लिया था। तो अठारह सौ अट्ठावन से क्या कहा गया? वायसराय। तो गवर्नर ऑफ बंगाल बनने वाला पहला कौन था? Warren Hastings. अली इसके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनने वाला कौन था पहला? Lord William Bentinck. और वायसराय बनने वाला कौन था? वायसराय बनने वाला था लॉर्ड कैनिंग। वायसराय बनने वाला पहला व्यक्ति कौन था? Lord Canning. समझ में आ रहा है कुछ? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक पहले गवर्नर जनरल थे पूरे भारत के, first governor general of India.
चलिए आगे आ जाते हैं। पंचायती, ये तो क्वेश्चन ही अजीब है, ये क्वेश्चन गलत है थोड़ा सा यहाँ पे। चलो फिर भी मैं इसमें बताता हूँ। पंचायती निर्वाचन क्षेत्र के जनक पूछा है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अजीब तरीके से दिया गया है। आगे क्या कहा गया है, पोलैंड की मुद्रा का नाम क्या है? पोलैंड की मुद्रा का क्या नाम है? तो पोलैंड की राजधानी आप सभी को पता है वारसो, वारसो पैक्ट यह कई बार फेमस होती है। यहाँ पे कई प्रकार का कोई समिट होता है, कोई कॉन्फ्रेंस होती है तो वारसो का नाम आता है। पोलैंड की राजधानी वारसो और पोलैंड की जो मुद्रा होती है ये एक यूरोपियन कंपनी है, ये यूरोपियन कंट्री है जिसे पोलिश जिलोटी कहते हैं। इसकी जो मुद्रा है वो है पोलिश जिलोटी। पंचायती निर्वाचन क्षेत्र से समझ में नहीं आता। लॉर्ड मॉर्ले और मिंटो जे थे, ये government India sorry Indian council act या भारत परिषद अधिनियम 1909, उस समय लॉर्ड मार्ले था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और लॉर्ड मिंटो थे 1905 से 1910 तक भारत के वायसराय। बच्चा ये जो एक्ट था इसमें मुस्लिमों को पहली बार सेपरेट इलेक्टोरेट का अधिकार दिया गया, सेपरेट इलेक्टोरेट का। जबकि लॉर्ड मॉन्टेग्यू और लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो हैं, लॉर्ड मॉन्टेग्यू और लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ये है 1919 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था, जिसके तहत राज्यसभा और लोकसभा का प्रावधान किया गया था। उस समय मॉन्टेग्यू भारत के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे और लॉर्ड चेम्सफोर्ड जलियांवाला बाग कांड के समय ये भारत का वायसराय हुआ करता था। यहां पर कहा गया है पंचायती पंचायत, तो जो पंचायत राज सिस्टम है या मोटे तौर पर कह सकते हो कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का जो कॉन्सेप्ट है वो लॉर्ड रिपन लेकर आए थे। कौन लेकर आए थे? लॉर्ड रिपन, 1880 से अठारह तक। कौन लेकर आए थे? लॉर्ड रिपन। तो इसमें से आपका कोई भी आंसर नहीं होना चाहिए। इस क्वेश्चन में कुछ और पूछना चाहता था, पूछ कुछ और लिया। पोलैंड की करेंसी पोलैंड जिलोटी, इसके बारे में बता दिया। लॉर्ड रिपन को भारत में पंचायती राज सिस्टम या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का जनक माना जाता है, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का जनक माना जाता है। आगे आ जाता है राष्ट्रीय गृह बैंक, ये नेशनल हाउसिंग बैंक है इसके, इसका जो हेड, इसका जो फुल फॉर्म है वो है national housing bank, national housing bank जो हाउसिंग फाइनेंस है उसके लिए एक तरीके की नोडल एजेंसी का काम। इसका जो गठन है वो उन्नीस सौ सतासी में एक एक्ट आया था, एनएचबी एक्ट उन्नीस सौ सतासी।
इसके तहत 9 जुलाई 1988 को, 9 जुलाई 1988 को एनएचबी नेशनल हाउसिंग बैंक का, नेशनल हाउसिंग बैंक का गठन किया गया। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। ये फुली भारत सरकार की कंपनी है। ये किसका है? नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं को शामिल किया गया है। कितनी भाषाओं को? 22। और लास्ट तो जो लास्ट चार भाषाएँ वो है B D M S, B D M S, Bodo, Dogri, Maithili और संथाली। बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। जब हमारा 1950 में 26 जनवरी से ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था, उस समय 14 भाषाएँ हुआ करती थी, फिर एक, फिर तीन, फिर चार। अभी कितनी है टोटल? 22। अभी कितनी है बच्चा? 22। चलिए अभी कितनी है? 22। आगे आ जाता है 11 12। कह रखा है कि हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक क्या है? हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक क्या है? और कह रखा है कि यदि कोई ऐसी रेस्पिरेशन प्रक्रिया जिसमें in absence of energy, in absence of oxygen, ये गलत है, इसको कर लेना। अब क्या कह रखा है कि एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें जीव ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा उत्पन्न करता है, मींस विदाउट ऑक्सीजन। तो देखिए यदि ऑक्सीजन के साथ करता है तो उसे एरोबिक बोलते हैं या ऑक्सी रेस्पिरेशन बोलते हैं। एरोबिक अर्थात एयर शामिल है, ऑक्सी मतलब अर्थात ऑक्सीजन शामिल है। यदि बच्चा बिना एयर के होता है तो उसे एनेरोबिक, एयर मतलब उसके अंदर ऑक्सीजन होगी, और यदि एन लगा दो एनॉक्सी रेस्पिरेशन। तो यहाँ पर आपसे वही कहा गया है कि ऑक्सीजन एब्सेंट है, ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन अनुपस्थिति है। तो जब ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन एब्सेंस है, तो जो रेस्पिरेशन प्रक्रिया हो जाती है उसे अनॉक्सी कहते हैं। क्या कहते हैं? एनॉक्सी मतलब विदाउट ऑक्सीजन। ये ईस्ट में होती है, जो ईस्ट जिसे खमीर बोलते हैं उसके अंदर कौन सी प्रक्रिया होती है? अनॉक्सी। इसी तरह जो गोबर गैस के जो मीथेजोनिक बैक्टीरिया होता है वो भी एनेरोबिक या एनॉक्सी रेस्पिरेशन प्रक्रिया करता है। रेस्पिरेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें भोजन अर्थात ग्लूकोज वगैरह जो भी हम खाने के रूप में ले रहे हैं उसे पचने के बाद में जब सेल तक पहुँचता है तो वहाँ से हमें क्या मिलती है? वहाँ से हमें वो जलता है क्योंकि इसके अंदर कार्बन होता है। ऑक्सीजन की कोई भी चीज जलेगी वो किसकी प्रेजेंस में जलेगी? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में। तो वहाँ से क्या मिलती है? एनर्जी मिलती है। जैसे आप ईंधन जलाते हो, ऑक्सीजन होता है, ईंधन चलता है, एनर्जी मिलती है, आपकी गाड़ी शानदार तरीके से चलती है। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक आपको पता है, हाइड्रोजन सबसे हल्का है, हाइड्रोजन सबसे हल्का है। यदि मैं कहूँ हीलियम का एटॉमिक नंबर दो होगा। इसका मतलब इसके अंदर कितने प्रोटॉन है? दो प्रोटॉन है। तो यदि मैं ये कह लूं कि इसके अंदर दो हाइड्रोजन है तो भी बात गलत नहीं होगी। हीलियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? दो। उसके अंदर कितने प्रोटॉन है? दो। और यदि मैं ये कह दूं कि हीलियम दो हाइड्रोजन के एटम से मिलकर बनाए या हीलियम दो प्रोटॉन से मिलकर बनाए, दो हाइड्रोजन प्रोटॉन से, तो मेरा कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि सबसे पहले दुनिया में जो तत्व आया, दुनिया में जो एलिमेंट आया, अभी भी पूरे ब्रह्मांड में जो सबसे ज्यादा है, तारों के अंदर सबसे ज्यादा है, तारे जिससे ऊर्जा बनाते हैं वो हाइड्रोजन है। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? वन होता है। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? वन। सबसे हल्का भी है। लेकिन यदि इसके मास नंबर की बात करें हाइड्रोजन की, तो हाइड्रोजन तीन रूप में पाया जाता है, one H one, one H two, one H three. इसे बिल्कुल प्रोटियम बोलते हैं। हाइड्रोजन के इस रूप को क्या कहते हैं? प्रोटियम। इससे हैवी वाटर बनता है, ड्यूटेरियम। इसे ट्रिटियम कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रिटियम। तो मास नंबर कितने होते हैं हाइड्रोजन के? तीन अलग अलग। इसमें कोई न्यूट्रॉन नहीं होता, इसमें एक न्यूट्रॉन होता है और इसमें दो न्यूट्रॉन होता है। आपसे पूछ सकता है वो कि किसमें दो न्यूट्रॉन है, तो ट्रिटियम में कितने न्यूट्रॉन होते हैं? ट्रिटियम में दो न्यूट्रॉन होते हैं। चलिए बच्चा, आपको यहां तक भी बहुत सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। आगे आ जाता है अंतिम औपचारिकता क्या है। अंतिम औपचारिकता क्या है जिसके तहत कोई भी विधेयक कानून नहीं बन सकता। यदि आपको किसी भी विधेयक को कानून बनाना है तो उसके लिए आपको दो प्रक्रिया फॉलो करनी पड़ेंगी, तीन, तब तक वो कानून नहीं बन सकता। तो देखिए बच्चा, सबसे पहले जब भी कोई कानून बनता है तो क्या होता है कि सबसे पहले दोस्त वो राज्यसभा या लोकसभा से पास होता है, उसके बाद में प्रेसिडेंट से, अर्थात कोई भी कानून जो बनाती है वो संसद बनाती है। और आपको पता है संसद के तीन पार्ट होते हैं, एक लोकसभा, एक राज्यसभा और एक प्रेसिडेंट। लास्ट में वो प्रेसिडेंट के पास आता है और प्रेसिडेंट उसे असेंट कहते हैं। उस वर्ड को क्या कहते हैं? मंजूरी, सहमति या अपने हस्ताक्षर करते हैं। तो राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बिना, विदाउट प्रेसिडेंट असेंट या प्रेसिडेंट, उस वर्ड का नाम क्या है? असेंट, मंजूरी के बिना, हस्ताक्षर के बिना कोई भी, कोई भी विधेयक, कोई भी बिल एक्ट नहीं बन सकता। जब तक राष्ट्रपति साइन नहीं करते वो बिल रहता है, उसके बाद में वो कानून अर्थात एक्ट बन जाता है। पानी देना बच्चा। उत्तराखंड की राजधानी 9 नवंबर 2000 को, 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड को बनाया गया। इसकी राजधानी देहरादून, जबकि उत्तराखंड हाई कोर्ट जो है उसकी सीट नैनीताल है। उसकी सीट क्या है? नैनीताल। 9 नवंबर 2000 उत्तर प्रदेश से 13 जिले लेकर, उत्तर प्रदेश से 13 जिले लेकर पहाड़ी राज्य उत्तराखंड की स्थापना की गई, जिसके बचपन का नाम, शुरुआत का नाम उत्तरांचल था, बाद में उत्तराखंड कर दिया गया। गढ़वाल और कुमाऊनी ये दो क्या होते हैं, इसकी डिवीजन है। और इसके मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत और इसके राज्यपाल जो हैं, इसकी राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य। भारत का 27वां राज्य था उत्तराखंड, भारत का 27वां राज्य उत्तराखंड। कनिष्क, जो कनिष्क थे वो कौन से वंश के राजा थे? कनिष्क कौन से वंश के राजा थे? कनिष्क कौन से वंश के राजा थे? और भूटान की राजधानी कौन सी है? भूटान की राजधानी कौन सी है? तो देखिए बच्चा, आप सभी को पता है जो कनिष्क थे वो कुषाण वंश के राजा थे। वो कौन से वंश के राजा थे? वो कुषाण वंश के राजा थे, कुषाण। ये बात है अठहत्तर, ये बात है 78 एडी की, अर्थात ईसा मसीह की मृत्यु के 78 सालवे में, आफ्टर ईसा अठहत्तर ईसा अठहत्तर ईस्वी की, उस समय कुषाणों वंश के जो राजा कनिष्क थे, राजा कनिष्क गद्दी पर बैठते, राजा बनते। और राजा कनिष्क जो हैं ये उसी जिस वर्ष ये राजा बनते हैं उसी समय से शक संवत शुरू हो जाता है। ये भारत का जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट है, जो भारत सरकार है, इंडियन गवर्नमेंट का ये ऑफिशियल कैलेंडर है जिसे शक संवत कहा जाता है। किसने शुरू किया था? 78 एडी से कनिष्क ने शुरू किया था। फिर से समझ लीजिए, जो शक संवत होता है वो भारत का आधिकारिक कैलेंडर है, शक कैलेंडर, जिसको किसने शुरू किया था? कनिष्क ने शुरू किया था, जो कि कुषाण वंश के राजा थे। आसफ जाही वंश जो है, आसफ जाही ये हैदराबाद, चालुक्य जो है ये भी साउथ इंडिया, ये कोई नहीं है। कौन सा रह गया आपका आंसर? कुषाण वंश। कुषाण वंश आपको याद होना चाहिए, जो चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल थी, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल, ये भी किसके समय पर हुई थी? ये कुषाण के समय, कुषाण राजा कनिष्क के समय पर हुई थी, कश्मीर के कुंडलवन में, जहां पर महायान और हीनयान बौद्ध धर्म का बंटवारा हो गया था। आगे आ जाता है भूटान की राजधानी होती है थिम्पू, इसकी जो मुद्रा होती है वो होती है नगल ट्रम, और भूटान को लैंड ऑफ द थंडरबोल्ट कहा जाता है, लैंड ऑफ द थंडरबोल्ट, क्योंकि यहाँ पर बिजली चमकती रहती है और बादल गरजते रहते हैं, इसलिए इसको लैंड ऑफ द थंडरबोल्ट कहा जाता है। किसको? भूटान को। राजधानी थिम्पू और भैया मुद्रा नगल्ट्रोम, मुद्रा लोट से शेयरिंग करके यहाँ के प्रधानमंत्री हैं और जिग्मे खेसर करके, जिग्मे खेसर करके ये यहाँ के क्या है बच्चा, जिग्मे खेसर नाम के जो व्यक्ति हैं ये यहाँ के राजा हैं। ये क्या है यहाँ के राजा। आगे आ जाते ईपीएफ का पूरा नाम क्या है और निम्नलिखित में से किसे भारत के, ये डायरेक्ट क्वेश्चन है जो राष्ट्रपति वाली वीडियो हमारी पोस्टमार्टम वाली वीडियो है। क्वेश्चन आ जाता है ईपीएफ का पूर्ण रूप और भारत के राष्ट्रपति के रूप में किसे निर्विरोध निर्वाचित किया गया था, अनअपोज्ड निर्वाचित किया गया था। तो ईपीएफ का फुल फॉर्म होती है employees provident fund, employees provident fund, employees provident fund. 1952 में एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड एक कानून आया था 1952, 1952 में, इसके तहत इसकी स्थापना की गई है। और EPFO employees fund, employees provident fund organisation, ये ये सारे के सारे जो जितने भी ये ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर का है, जो सरकारी या प्राइवेट कंपनीज हैं, उनके जो एम्प्लॉइज होते हैं उसका पीएफ जमा होता है, कुछ एम्प्लॉयर देता है, कुछ वो व्यक्ति अपना जमा करता है। उसे कौन मैनेज करता है? Employ, employees provident fund organisation EPFO. Bharat के राष्ट्रपति के रूप में किसे निर्वाचित किया गया था निर्विरोध? नीलम संजीवा रेड्डी। ये 1977 में इमरजेंसी के बाद से 5 साल 1982 तक रहे थे। इन्होंने 3 प्रधानमंत्रियों का शासनकाल देखा था। नीलम संजीवा रेड्डी ये आंध्र प्रदेश के फर्स्ट सीएम भी थे, 2 बार लोकसभा के स्पीकर भी रहे, 2 बार लोकसभा के स्पीकर भी रहे। नीलम संजीवा रेड्डी एक पहले सीएम थे आंध्र प्रदेश के, 2 बार लोकसभा के स्पीकर रहे और 1977 से 1982 ये भारत के राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए इमरजेंसी के बाद में। तुरंत इन्होंने मोरारजी देसाई जनता पार्टी की सरकार देखी, उसके बाद में उनकी इस्तीफे के बाद में चरण सिंह की सरकार देखी। चरण सिंह ऐसे प्रधानमंत्री थे जो कभी लोकसभा नहीं गए, और उसके बाद में इन्होंने फिर से इंदिरा गांधी की सरकार देखी। 3 प्रधानमंत्रियों का शासनकाल देखा था। नीलम संजीवा रेड्डी भारत के निर्विरोध राष्ट्रपति चुने गए थे, जबकि इमरजेंसी के समय पर थे फखरुद्दीन अली अहमद। इनकी मृत्यु 1977 में प्रेसिडेंट पद पर बने रहने के दौरान हार्ट अटैक से हो गई थी। पहले व्यक्ति प्रेसिडेंट पद पर बने रहते हुए जिनकी मृत्यु हुई जाकिर हुसैन, और दूसरे एफ ए अहमद, दूसरे एफ ए अहमद।
पोर्टफोलियो सिस्टम किसके द्वारा शुरू किया गया था और घूमर कहाँ का नृत्य है? तो सर पर पल्लू डालकर घूमर, बहुत अच्छे अच्छे घाघरा पहनकर, तो घाघरा से समझ जाना ये डांस होता है घूमर, ठीक है। तो घूमर कहाँ का लोक नृत्य है? और पोर्टफोलियो प्रणाली, यदि पोर्टफोलियो प्रणाली से आपको समझ में नहीं आया हो तो इसको आप लिख सकते हो कि आज जैसे आप डिपार्टमेंट सिस्टम समझते हो या मिनिस्ट्री का सिस्टम समझते हो कि कोई गृह मंत्री होता है या कोई मिनिस्ट्री का सिस्टम समझते हो, तो ये जो अपनी अपनी मिनिस्ट्री या अपने अपने डिपार्टमेंट का हेड बनाने का जो पोर्टफोलियो सिस्टम था, ये किसके समय पर शुरुआत हुई थी? तो देखिए, एक इंडियन काउंसिल एक्ट आया था। क्या था? एक इंडियन काउंसिल एक्ट आया था 1961 में। कब आया था बच्चा? 1961 में एक इंडियन काउंसिल एक्ट आया था 1961 में। उस समय वायसराय कौन था? Lord Canning. लॉर्ड कैनिंग ने ही पोर्टफोलियो सिस्टम की शुरुआत की थी या ये मिनिस्ट्री सिस्टम की शुरुआत की थी। जबकि लॉर्ड मायो वो व्यक्ति था, लॉर्ड मायो, जिसकी हत्या पोर्ट ब्लेयर में एक शेर अली खान, अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में एक शेर अली खान अफरीदी नाम के पठान ने कर दी थी। लॉर्ड वेलेजली भारत में सब्सिडरी अलायंस या सहायक संधि के लिए जाना जाता है और विलियम बेंटिक सती प्रथा को खत्म करने के लिए, और दूसरा भारत के पहले गवर्नर जनरल के रूप में। तो पोर्टफोलियो सिस्टम लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल था। उसके बाद में जब इसके पद का नाम वायसराय किया गया तब भी ये पहला वायसराय बना। और इसी के समय पर आईपीसी ताजीरात हिंद स्टार्ट हुई थी। घूमर लोक नृत्य राजस्थान का लोक नृत्य है, गाड़ी फॉर्चूनर लाया, ठीक है, इस तरह के भी गाने इसमें गाए जाते हैं, बहुत ही धांसू। घूमर नृत्य राजस्थान का नृत्य है। कहाँ का है बच्चा? राजस्थान की पहले भील कम्युनिटी करती थी, अब इसे सब करते हैं, राजस्थान का है। राडार की राडार की फुल फॉर्म क्या है? राडार की फुल फॉर्म क्या है? देखो गुस्से में चला गया, दिख भी नहीं रहा। राडार की फुल फॉर्म क्या है? और मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम ये किस देश में स्थित है? मुल्तान, मुल्तान का सुल्तान, तुरंत याद आना चाहिए। राडार की फुल फॉर्म, तो राडार की फुल फॉर्म होती है radio detection and ranging, radio detection and ranging. Radio waves का इस्तेमाल करके रास्ते की किसी चीज को डिटेक्ट करना और रेंज का पता लगाना कि वो चीज कितनी दूर है। तो जिस तरह रेडार में रेडियो वेव्स का इस्तेमाल होता है, इसी तरह जो सोनार होता है उसमें साउंड वेव का इस्तेमाल होता है। राडार की जो इन्वेंशन की थी और जिसने बताया था जिसने कहा था कि जो रेडियो वेव्स होती हैं ये किसी वस्तु से टकराकर वापस आ जाती हैं, रेडियो वेव्स भी रिफ्लेक्ट होती हैं। उससे पहले मैक्सवेल बता चुके थे कि जो रेडियो वेव्स हैं ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं, और उन्हीं की इक्वेशन में छुपा हुआ था जो मैक्सवेल की इक्वेशंस थी कि भाई ये जो आपका रेडियो वेव्स होती हैं ये किसी चीज से टकराकर वापस रिफ्लेक्ट या परावर्तित हो सकती हैं। इसी चीज को ध्यान में रखते हुए हेनरिक हर्ट्ज नाम के साइंटिस्ट ने 1886 में ये करके दिखाया। उसके बाद में राडार। मुल्तान ये पाकिस्तान का क्रिकेट स्टेडियम है। मुल्तान किसका क्रिकेट स्टेडियम है? पाकिस्तान का। यहां पर 319 या 320 रन बनाए थे सहवाग जी ने। चलिए ट्रिपल सेंचुरी। चलिए क्वेश्चन नंबर आ जाता है 23-24। किदाम्बी श्रीकांत और राज्यसभा के सदस्यों की कार्यविधि, आर्टिकल 79 से राज्यसभा, आर्टिकल 80 से लोकसभा। ये भारत की संसद के दो, भारत की जो संसद है, हमारी जो इंडियन पार्लियामेंट है, वो आर्टिकल 79 से बनी है। सॉरी, भारतीय संसद किन से बनी है? आर्टिकल 79 से। उसमें अपर हाउस या काउंसिल ऑफ स्टेट्स कहते हैं। ये राज्यसभा, लोकसभा और प्रेसिडेंट की बात कही गई है। तो जो राज्यसभा है इसका कार्यकाल 6 वर्ष का होता है, ये परमानेंट होता है, ये इसका कभी भी डिजोल्यूशन नहीं होता। इसके हर दो साल बाद, इसके हर दो साल बाद लगभग 1/3 सदस्य जो हैं वो रिटायरमेंट लेते हैं। तो इसका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? 6 वर्ष का। यही आपसे बात कही गई है। किदाम्बी श्रीकांत बैडमिंटन से संबंधित है। किदाम्बी श्रीकांत ये बैडमिंटन से संबंधित है। किदाम्बी श्रीकांत किससे संबंधित है? बैडमिंटन से संबंधित है। किदाम्बी श्रीकांत बैडमिंटन से संबंधित है। यूपीएससी के सदस्य किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? यूपीएससी आर्टिकल 315, यूपीएससी आर्टिकल 315 से एक चेयरमैन जो अभी अरविंद सक्सेना जी हैं, एक चेयरमैन प्लस 10 मेंबर, प्लस 10 मेंबर। तो जो union public public service commission UPSC के जो मेंबर्स होते हैं वो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, appointed by the president, article 315 से। आर्टिकल 315 से यूपीएससी के जो मेंबर्स हैं उन्हें कौन चुनता है? तो बच्चा यूपीएससी के मेंबर्स को चुनते हैं प्रेसिडेंट।
तुंगभद्रा बांध, जिसे पंपा सरोवर भी कहा जाता है, जिसे पंपा सरोवर भी कहा जाता है, ये कौन से राज्य में स्थित है? जिसे पंपा सरोवर भी कहा जाता है। पंपा सरोवर, तुंगभद्रा बांध, ये कर्नाटक के बेल्लारी जिले में, कर्नाटक के कौन से जिले में? बेल्लारी जिले में। कर्नाटक के बेल्लारी जिले में तुंगभद्रा नदी के ऊपर है, जिसे पंपा नदी या जिसे पंपा सरोवर भी कहा जाता है। तुंगभद्रा को पंपा नदी या पंपा सरोवर भी कहा जाता है। तुंगा और भद्रा दो नदियों के संयम से बनी है। और जो बड़ी नदी है कृष्णा नदी, जो कि सतारा महाबलेश्वर से निकलती है, कृष्णा की सहायक नदी है, कृष्णा की सहायक नदी है। पंपा सरोवर भी कहा जाता है। कर्नाटक के बेल्लारी जिले में स्थित है, इसे पंपा सरोवर भी कहते हैं। जो तुंगभद्रा नदी है ये कृष्णा नदी की सहायक नदी होती है, कृष्णा नदी की सहायक नदी होती है। बर्फ की जो क्रिस्टल युक्त बारिश होती है, अर्थात जो ओला पड़ते हैं, क्रिस्टल युक्त ओले पड़ते हैं, ओले को क्या कहते हैं? तो ओले को वृष्टि कहते हैं। क्या कहते हैं ओले को? ओलावृष्टि। क्या कहते हैं हिंदी में? तो वृष्टि कहते हैं, और इंग्लिश में आई थिंक इसको ओला को क्या कहते हैं? ओला की जो बारिश होती है, थंडर स्टॉर्म करके एक शब्द होता है, हेल्स। क्या कहते हैं? हेल्स, H A I L S कुछ करके कहते हैं। ओला बर्फ के क्रिस्टल, बर्फ के क्रिस्टल, क्रिस्टल की एक फिक्स शेप होती है, तो बर्फ के क्रिस्टल पड़ते हैं तो उसे हम वृष्टि कहते हैं और साथ साथ हेल्स कहते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोप के बाहर पहली बार ओलंपिक खेल किस स्थान पर किए गए? तो आपको पता है जो आधुनिक ओलंपिक खेल हैं, अठारह सौ छियानवे पेंटाथोनिक स्टेडियम एथेंस से इनकी शुरुआत हुई, पेंटाथोनिक स्टेडियम एथेंस। उसके बाद में 1900 के जो गेम्स थे ये फ्रांस पेरिस हुए। 1928 में आपको पता है लॉस एंजलिस, इस तरीके से चलते रहे। तो रियो ओलंपिक 2016, मेलबर्न 2000, तो कौन से बच जाते हैं आपके? नहीं मेलबर्न नहीं, सिडनी है 2000। तो टोक्यो ओलंपिक 1964 में जो ओलंपिक गेम्स हुए वो कहां पर हुए बच्चा? टोक्यो में हुए। ओलंपिक गेम्स जो 1964 के हुए थे वो टोक्यो में हुए थे। संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोप के बाहर पहली बार एशिया में कहां पर हुए? 1964 में टोक्यो ओलंपिक्स, 1964 में टोक्यो ओलंपिक्स।
टोक्यो ओलंपिक्स। आगे आ जाता है क्वेश्चन नंबर तीस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस अजीब सा क्वेश्चन है, उसकी हिंदी इंग्लिश सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर तीस, भारत की जनगणना कितने वर्षों के अंतराल पर की जाती है? तो भारत की जनगणना दस वर्ष के अंतराल पर की जाती है। कितने वर्ष के अंतराल पर की जाती है? दस वर्ष के अंतराल पर की जाती है। सबसे पहले जो इसकी स्थापना हुई थी वो कब से होनी शुरू हुई थी? अठारह सौ सत्तर इकहत्तर में हुई थी। उसके बाद में अठारह सौ इक्यासी लॉर्ड रिपन के समय से ये रेगुलर होती आ रही है। लॉर्ड रिपन के समय से ये रेगुलर होती आ रही है। लास्ट जो हुई है वो 2011 में, अब जो होगी वो 2021 में, अब जो होगी 2021 में। अब भारत की जनगणना को भी हमने कोशिश की है, मैं पोस्टमार्टम में इसको ऐप पे भी करवाएंगे। भारत की जनगणना 10 वर्ष में होती है। सबसे पहले लॉर्ड मायो के समय पर हुई थी, उसके बाद में लॉर्ड रिपन के समय से पूरे 10 सालाना हर एक 10 साल बाद होती आ रही है। इक्यासी, इक्यानवे, एक, उन्नीस सौ एक, उन्नीस सौ ग्यारह, इस तरह से ही 2011 में हुई, अब 2021 में होगी। अब कब होगी बच्चा? 2021 में होगी। दूसरा सबसे बड़ा प्राणी संघ, ये तो आपको पता है कि ग्रुप डी और एएलपी में क्वेश्चन आया था कि आप सभी को पता है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म है उनको किंगडम में बांट रखा है। पांच किंगडम है, उसके बाद में फाइलम, उसके बाद में क्लास, उसके बाद में order, K P C, O G S, O G P S, kingdom. और ये क्या होता है? संघ मतलब phylum, class, order, genus, family, यहां पे फैमिली भी है, O F G S, Oxford Green School, O F G S, G से जीन्स और एस से स्पीसीज। इस तरीके का सबसे छोटी क्या होती है? स्पीसीज, उससे बड़ी जीन्स, उससे बड़ी फैमिली, फिर ऑर्डर, और सबसे बड़ी क्या होती है? किंगडम होता है। तो आपको बता रखा है कि एनिमल किंगडम, एनिमल किंगडम जो एनिमेलिया किंगडम है, इसका सबसे नंबर वन पर क्या होता है? सबसे नंबर वन पर होता है आर्थ्रोपोडा। सबसे ज्यादा जो जानवर पाए जाते हैं आर्थ्रोपोडा। और यदि इंसेक्ट में पूछ ले तो इंसेक्ट दुनिया में सबसे ज्यादा क्या पाए जाते हैं? इंसेक्ट। नंबर दो पर पाए जाते हैं मोलस्क। नंबर दो पर क्या पाए जाते हैं? मोलस्क। नंबर तीन पर एनालिडा। नंबर चार पर लेटी हेलमेंथिस। नंबर चार पर क्या पाए जाते हैं? लेटी हेलमेंथिस। तो एनिमेलिया का कई सारी फाइलम होती हैं, जैसे आर्थ्रोपोडा, एनिलिडा, प्लेटी हेलमिन्थिस, मोलस्क। तो मोलस्क जो है ये दूसरा सबसे बड़ा है, जो मोलस्क है ये सेकंड बड़ा है। पहला कौन सा है? आर्थ्रोपोडा, और दूसरा कौन सा है? मोलस्क। लोकसभा अध्यक्ष और उपसभापति के पदों का सृजन, तो आपको पता है उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार चुनाव होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा बनती है चुनी हुई। और 1930 मई उन्नीस सौ बावन को जो हमारे भारत के पहले लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर, लोकसभा अध्यक्ष तो बनते हैं जीवी मावलंकर, क्या बनते हैं? जीवी मावलंकर। और लोकसभा के जो उपाध्यक्ष होते हैं ये बनते हैं अनंत श्यामागर, अनंत श्यामागर। और अभी कौन है लोकसभा अध्यक्ष? ओम बिरला, और उपाध्यक्ष का भी कोई पता नहीं है। तो लोकसभा अध्यक्ष के पदों का जो सृजन था वो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ है। कब हुआ है बच्चा? उन्नीस सौ इक्यावन। फीफा द्वारा, फीफा द्वारा विश्व फुटबॉल चैंपियनशिप, विश्व फुटबॉल चैंपियनशिप का आयोजन पहली बार कहां पर किया गया? तो विश्व फुटबॉल चैंपियनशिप से कंफ्यूज मत होइए, फीफा वर्ल्ड कप ये पूछ रहे हैं, फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन कहां पर किया गया? पहली बार फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन। तो बच्चा जो पहली बार फीफा वर्ल्ड कप था, पहली बार जो पहली बार फीफा वर्ल्ड कप था, इसका आयोजन मोंटेवीडियो कहां पर किया गया? मोंटेवीडियो, मोंटेवीडियो। अब कहोगे सर ये मोंटेवीडियो कहां पर है? तो बच्चा पहला फीफा वर्ल्ड कप उन्नीस सौ तीस में तेरह टीमों के बीच में मोंटेवीडियो उरुग्वे में किया गया। कहां पर किया गया? उरुग्वे, जो साउथ अमेरिका का उरुग्वे नाम का देश है, वहां पर किया गया। पहला मैच मैक्सिको और अमेरिका के बीच में हुआ। पहला जो मैच था वो मैक्सिको और अमेरिका के बीच में हुआ। मैक्सिको और अमेरिका, यूएसए इस मैच को जीत गया। जो फाइनल था वो फाइनल उरुग्वे, उरुग्वे और अर्जेंटीना की टीम के बीच में हुआ। उरुग्वे और अर्जेंटीना, और उरुग्वे ने अर्जेंटीना को हराकर पहला फीफा फाइनल जीता, पहला फीफा फाइनल। तो उन्नीस सौ तीस में जो पहला फीफा वर्ल्ड कप हुआ था वो किसने जीता? वो जीता भैया उरुग्वे ने। किसको हराकर? अर्जेंटीना को हराकर। कहां पे हुआ था? मोंटेवीडियो उरुग्वे नाम के देश में। उसके बाद में लास्ट वाला जो फीफा वर्ल्ड कप है वो कहां पर हुआ? रूस में। बत्तीस टीम खेली, फ्रांस जीता क्रोएशिया को हराकर। पहला जीता था उरुग्वे, पहला जीता था उरुग्वे। सबसे ज्यादा बार ब्राजील की टीम जीती है, सबसे ज्यादा बार ब्राजील की टीम जीती है। गार, जी डबल ए आर, अक्सर अखबार में पढ़ते होंगे, general anti avoidance rules, general anti avoidance rule या गार रूल। जो गार रूल होते हैं बच्चा, ये पहली बार कब इसका प्रस्ताव पारित किया गया था? उस समय जो फाइनेंस मिनिस्टर थे वो थे हमारे प्रणब मुखर्जी जी। उस समय फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? प्रणब मुखर्जी। चलिए अब ये बात आती है सर गार नियम क्या होते हैं। देखो वोडाफोन ने, वोडाफोन ने आइडिया को खरीदा या एसआर को खरीदा था, हचिसन एसआर करके जो है, ये जो डील हुई ये भारत के बाहर हुई। कहां हुई? भारत के बाहर। तो इसने कहा कि भाई दो फॉरेन कंपनीज के बीच में डील हो रही है और भारत के बाहर हो रही है, इंडियंस टैक्स नहीं ले सकते। जबकि इंडियंस ने कहा कि भाई सुनो मेरी बात, आपको टैक्स देना पड़ेगा क्योंकि जो बात हो रही है वो इंडियन असेट्स की हो रही है। किसकी हो रही है? इंडियन असेट, या जो संपत्ति है वो भारत में है। डील आप कहीं भी करो और संपत्ति भारत में है। तो क्या करते थे कि लोग अवॉइड करते थे टैक्स को, बाहर विदेशों में कुछ ना कुछ डील्स वगैरह कर लेते थे। उन्हें रोकने के लिए जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल्स पहली बार डायरेक्ट टैक्स कोड 2010 में शामिल किए गए थे। Direct tax code 2010 DTC, direct tax code 2010 में इनको शामिल किया गया था। आगे आ जाते हैं कि राज्यसभा और राज्यसभा में राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के बीच में जो सीटों का बंटवारा है वो कौन सी अनुसूची के तहत होता है? सीटों का बंटवारा कौन सी अनुसूची के तहत होता है? तो आपको पता है पहली अनुसूची किसी भी देश के जितने भी राज्य केंद्र शासित प्रदेश हैं उनका नाम, दूसरी जो ऑफिसर्स वगैरह होते हैं उनकी सैलरी, तीसरा उनकी शपथ, और चौथा होता है राज्यसभा में सीटों का बंटवारा। चौथी होती है राज्यसभा में सीटों का बंटवारा। सातवीं होती है जिसमें स्टेट लिस्ट, सेंटर लिस्ट और कंक्यूरेंट लिस्ट आती है, अर्थात पावर्स का बंटवारा राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच में। तो चौथी लिस्ट राज्यसभा और केंद्र शासित प्रदेशों में राज्यसभा सीटों का बंटवारा करती है राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में। सर्वोच्च न्यायालय किस अनुच्छेद के तहत रिट जारी कर सकता है? और बाबा साहब ने अनुच्छेद 32 को भारतीय संविधान की आत्मा कहा है। अनुच्छेद 32 को बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने। तो जो सर्वोच्च न्यायालय है वो अनुच्छेद 32 के तहत आर्टिकल 32, जबकि हाई कोर्ट जो होते हैं वो आर्टिकल 226, जो आर्टिकल 143 होता है ये एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन है कि सुप्रीम कोर्ट आदि से प्रेसिडेंट सलाह ले सकते हैं। किसके लिए? कोई अगर उन्हें लॉ का क्वेश्चन होता है। अनुच्छेद 123 में सुप्रीम कोर्ट का ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन बनाया गया है, जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट का गठन हुआ था। सुप्रीम कोर्ट का original jurisdiction, jurisdiction, original jurisdiction किसका? सुप्रीम कोर्ट का। चलिए आगे आ जाते हैं अड़तीस उनतालीस। जूडो के खेल में डैन का अर्थ क्या होता है? जो जूडो का खेल होता है उसमें डैन का अर्थ क्या होता है? जो बच्चा जूडो का खेल होता है इसमें डैन का अर्थ क्या होता है? जूडो के खेल में डैन का अर्थ क्या होता है? D E N. जूडो के खेल में डैन का अर्थ क्या होता है? देखो हमने जब छुई छुआ खेलते थे, आपने पकड़म पकड़ाई खेली है? आपने पकड़म पकड़ाई खेली है बच्चा? पकड़म पकड़ाई। डैन तो यार एक रैंक होती है। क्या होती है? एक रैंक होती है। डेंग एक रैंक होती है। इसे आप क्या कहोगे जूडो के खेल में? इसका मैं एक बार देख लूंगा। डैन तो हम ये कहते थे मेरा डैन आ गया, तेरा डैन आ गया, कहते थे ना, अर्थात मेरी पोत तेरी पोत देसी में। और इसका बताइए मोनाजाइट मिट्टी, तो हजारों बार बताया है, केरल की मालाबार कोस्ट, केरल की मालाबार कोस्ट में एक सैंड पाया जाता है मोनाजाइट सैंड। वहां पर थोरियम के बहुत ज्यादा भंडार हैं। किसके भंडार है? थोरियम। जो केरल का मोनाजाइट सैंड है वहां पर थोरियम के बहुत ज्यादा भंडार है और इसीलिए थोरियम भारत में सबसे ज्यादा पाया जाता है। थोरियम भारत में सबसे ज्यादा पाया जाता है। थोरियम भारत में सबसे ज्यादा पाया जाता है।
सब क्वेश्चन ये डेन वेन वाले क्वेश्चन को छोड़ दें तो कराए हुए हैं। विक्टोरिया झील कौन से राज्य में, कौन से देश में? लेक विक्टोरिया अफ्रीका की सबसे बड़ी झील, यहां से कौन सी नदी निकलती है? यहां से कौन सी नदी निकलती है? अब डेड बॉल तो आपको सबको पता होगा, डेड बॉल, क्योंकि जब हम आउट हो जाते थे बचपन में तो हम बॉल को नो बॉल या डेड बॉल बता देते थे। तो विक्टोरिया झील, यहां से नील रिवर निकलती है, ये अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है, ये अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। एशिया की सबसे बड़ी झील कौन सी है? एशिया की सबसे बड़ी झील बताइए। लेक एशिया की सबसे बड़ी कैस्पियन लेक, कैस्पियन। ऑस्ट्रेलिया की एक लेक होती है, उसका नाम याद नहीं आ रहा है, लिखवाया आपके नोट्स में, इसको कर लेना। विक्टोरिया अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है। लेक सुपीरियर अमेरिका की, लेक सुपीरियर अमेरिका की। एक एक चीज को बहुत अच्छे से लिखवाया है, आप लोग इसे कर लीजिएगा। डेड बॉल क्रिकेट का शब्द है, डेड बॉल किसका शब्द है? क्रिकेट का। डेड बॉल किसका शब्द है? क्रिकेट का शब्द है। विक्टोरिया झील से नील रिवर निकलती है। ये भी क्वेश्चन अजीब है। जो दक्षिण भारत की भाषाएं वो कौन सी समूह की भाषाएं? दक्षिण भारत की जो भाषाएं। और यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यूरोप की सबसे लंबी नदी तो आपको पता है वोल्गा यूरोप की सबसे लंबी नदी है, वोल्गा यूरोप की सबसे लंबी नदी है। भारत में कई भाषा परिवार, मतलब कई भाषा परिवारों की भाषाएं बोली जाती हैं, जिनमें से दक्षिण भारत की जो भाषाएं मलयालम, तमिल, तेलुगु, ये सारी द्रविड़ भाषा परिवार है। भारत में सबसे ज्यादा कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है? हिंदी। और भारत में सेकंड नंबर पे सबसे ज्यादा कौन सी बोली जाती है ये बताइए। पहली तो हिंदी, और सेकंड नंबर पे सबसे ज्यादा कौन सी बोली जाती है? यूरोप की सबसे लंबी नदी वोल्गा। दक्षिण भारतीय भाषाएं किस भाषा समूह से संबंधित हैं? एक बार और ये सब कराऊंगा आपको रिवीजन में, एक बार अभी ऐप पर धांसू तरीके से करा रहे हैं, वहीं आपका रिवीजन भी होगा सब कुछ। तो बच्चा एक बार अभी आप चाहें तो ऐप पर विजिट कर सकते हैं। तो दक्षिण भारत परिवार की जो भाषा है वो द्रविड़ भाषा परिवार की है। सबसे ज्यादा हिंदी और सेकंड नंबर पर जो बोली जाती है वो बंगाली बोली जाती है। कौन सी बोली जाती है? बंगाली। तो ये थे साथियों आज के आपके कुछ क्वेश्चन, आज के आपके कुछ क्वेश्चन। अब मुझे कुछ होमवर्क देना था, लेकिन विवेक भूल कैसे जा रहा है आजकल, बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चन तो थे जो मैं आपको देना चाहता था।
चलो आ जाता है क्वेश्चन दे देते हैं। आप क्या कीजिए सभी लोग, होमवर्क है आपका कि आप लोग जितनी भी शेड्यूल्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, इंडियन शेड्यूल्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, इनके बारे में कमेंट्स में लिख के बताएंगे। पहला किसके संबंधित है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। हिंदी में अनुसूची, हिंदी में अनुसूची। चलिए बच्चा, तो आप सभी लोग प्लीज शेयर कर देना, सभी लोग सब्सक्राइब करके जाना, सभी लोग लाइक कर देना और कल सुबह 11 बजे आप सभी लोग मौजूद रहना। धांसू तरीके से पढ़ाई चल रही है, जो चीजें नहीं आती वो चीजें भी आपको आ रही हैं, स्पोर्ट्स वगैरह ये सब बेहतरीन बना दिया जाएगा। ऐप पर कर रहे हैं, यहाँ पर आपको क्वेश्चंस में करा ही रहे हैं। तो सभी लोग प्लीज कल 11 बजे आइएगा। कल 2 बजे फिर निकिता नाम की एक बच्ची है, उनका दिल्ली पुलिस सक्सेस स्टोरी भी शेयर करेंगे, जिससे जो बहनें हैं या आप में एक जोश आए, आप समझे कि ऐसा कैसे होता है, कैसे दूसरा बच्चा कर सकता है, हम क्यों नहीं कर सकते। सिर्फ एक चीज़ है, एक पढ़ता है दूसरा नहीं पढ़ता। तो सभी लोग कल 11 बजे मिलेगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। अमृता मैम की तबीयत खराब है, सुबह में उनको ज़्यादा परेशानी होती है, इसलिए वो अभी ऐप पर क्लास नहीं ले रही हैं। कल से कोशिश होगी कि परसों से मंडे से आपकी कोई क्लास ना छूटे। 8 घंटे दिए जा रहे हैं पूरे, 8-9 आवर्स, 8-9 घंटे मर जाओ, गिर जाओ, कुछ कर जाओ, मुझे नहीं पता, मगर आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है बच्चा, चलिए फिर thank you, all the best, जय हिंद, जय भारत, जय Exampur, कर विजय Exampur.